हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो बड़ी खबर ये है कि रेल मंत्री पीयूष गोयल का बड़ा ऐलान, रेलवे में 50 प्रतिशत पदों पर महिलाओं की होगी भर्ती। तो क्या है, इस खबर को पूरी विस्तार से देखें। तो पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब और बेल का आइकन बटन दबाना ना भूलें। तो भारतीय रेलवे ने साल 2021 तक 10 प्रतिशत आरक्षण के तहत चार लाख से अधिक लोगों को रोजगार देने के निर्णय की घोषणा की थी, जिसमें बताया गया था कि भर्ती की प्रक्रिया जल्द शुरू की जाएगी। केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष गोयल ने 28 जून 2019 को एक बड़ी घोषणा की है। इस घोषणा में उन्होंने कहा कि रेलवे में होने वाली 9000 से अधिक कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर के पदों की भर्ती के लिए महिलाओं को 50 फीसदी पद दिए जाएँगे। अर्थात रेलवे में होने वाली इस भर्ती में 50 फीसदी पदों पर सिर्फ महिलाओं की भर्ती की जाएगी। ये महिलाओं के लिए सुनहरा अवसर साबित होगा। भारतीय रेलवे ने साल 2021 तक 10 प्रतिशत आरक्षण के तहत चार लाख से अधिक लोगों को रोजगार देने के निर्णय की घोषणा की थी, जिसमें बताया गया था कि भर्ती की प्रक्रिया जल्द ही शुरू हो की जाएगी। पीयूष गोयल ने कहा था कि वर्तमान में भारतीय रेलवे में पंद्रह दशमलव जीरो छः लाख कर्मचारियों की स्वीकृत संख्या है, जिनमें से बारह दशमलव दो दो तीन लाख कार्य कर्मचारी जो कि कार्यरत हैं, जबकि बाकी बचे हैं दो दशमलव बिरासी लाख पद खाली हैं। और रेल मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि मौजूदा समय में आरपीएफ में केवल दो दशमलव दो पाँच प्रतिशत महिलाएँ हैं। उन्होंने कहा कि इन भर्तियों पर हमारा ध्यान महिलाओं की भर्ती पर रहेगी। यह भर्ती प्रक्रिया जल्द ही पूरी की जाएगी। आरपीएफ में महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए प्रधानमंत्री के निर्देश पर मंत्रालय ने अगले भर्ती में आधे पदों पर महिलाओं की भर्ती करने का फैसला किया है। तो निश्चित रूप से एक बहुत बड़ी खबर है, खासकर महिलाओं के लिए। जनरली ये देखा जाता है कि सेंट्रल सरकार में महिलाओं का बिल्कुल आरक्षण नहीं है, बिहार सरकार को छोड़कर। तो निश्चित रूप से ये बहुत बड़ा फ़ायदा और छिट इक्के दुक्के ही महिलाओं की बहाली होती है जो टैलेंटेड रहते हैं। तो निश्चित रूप से जो सिर्फ है जो कि बहुत सारे हैं जो कि गर्ल्स तैयारी कर रही हैं, उनके लिए अच्छी खबर है कि पचास और उम्मीद है कि आने वाली और भी रेलवे की भर्तियों में या सेंट्रल सरकार की भर्तियों में महिलाओं को आरक्षण दिया जाएगा और देनी भी चाहिए, क्योंकि इनकी संख्या है जो कि काफ़ी कम है। बिहार सरकार की तर्ज पर है जो कि, क्योंकि बिहार सरकार में पचास प्रतिशत तो नहीं है, लेकिन थर्टी फाइव परसेंट है जो कि आरक्षण है महिलाओं का। और निश्चित रूप से और ये बहाली है जो कि उन्होंने कहा है कि जल्द ही निकलेगा। तो नौ हज़ार आरपीएफ की बहाली होगी और और भी जो वैकेंसी है वो भी निकलेगी। तो निश्चित रूप से ये अच्छी खबर है। और अब अब ये देखना है कि क्या ये सारी रेलवे की वैकेंसियों में आएगी, चाहे वो एनटीपीसी हो या गुड्स गार्ड हो या ड्राइवर हो या टेक्नीशियन हो तो निश्चित रूप ये देखने वाली बड़ी बात होगी। अगर सारी परीक्षाओं में हो जाएगी तो निश्चित, हालाँकि इतनी संभव नहीं है, सिर्फ़ एक परीक्षाओं के लिए है, क्योंकि महिलाओं का आरक्षण की मांग तैंतीस प्रतिशत चल रही है। तो कम से कम शुरुआत तो सेंट्रल सरकार में हुई है कि पचास फ़ीसदी है जो कि महिलाओं की भर्ती होगी और ये भर्ती जल्द आने वाली है, चाहे वो सब इंस्पेक्टर की हो या कांस्टेबल की हो। तो इसी अच्छी खबर के साथ धन्यवाद।